अस्सलाम वालेकुम मैं हूं महरीन जावेद, वेलकम करती हूं आपको अपने YouTube channel cooking with Mehreen Javed में। आज की वीडियो में मैं बना रही हूं बहुत ही झटपट, मज़ेदार और चटपटी आलू मटर की तरकारी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आलू लिए यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के, इनको छील के क्यूब्स में काट लिया है। दो टमाटर हैं मीडियम साइज़ के, बारीक कटे हुए, हाफ़ कप ऑयल यूज़ होगा, एक कप मटर है, हाफ़ टी स्पून मेथी दाना, लेमन जूस है, वन टीस्पून हल्दी, वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, नमक हस्ब ज़ायका, दो से तीन गोल वाली लाल मिर्चें हैं, लाल मिर्च कुटी हुई, लाल मिर्च पिसी हुई हस्ब ज़ायका। एक कढ़ाई में मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। जैसे ऑयल गर्म हो रहा है, अब मैंने इसमें शामिल कर दी है मेथी दाना। हल्का से इसका कलर चेंज होने लगे तो अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ दो से तीन लाल वाली गोल मिर्चें। इसको भी बस थोड़ा सा फ्राई करते हैं। जैसे ही कलर चेंज हो गया, अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ सफ़ेद ज़ीरा। सफ़ेद ज़ीरा शामिल करते ही चूल्हा मैंने बंद कर दिया है क्योंकि सफ़ेद ज़ीरा फ़ौरन जल जाएगा। आलू के साथ ही मटर भी डाल दिए हैं और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर, तो मीडियम साइज़ के चॉप किए हुए। वन टीस्पून हल्दी भी शामिल कर दी है। फ्लेम मैंने दोबारा से ऑन कर दिया है। नमक शामिल कर दिया है। लाल मिर्च कुटी हुई, लाल मिर्च पिसी हुई, सब हस्ब जायका जाएगा। इसको थोड़ा सा एक दो मिनट फ्राई करते हैं। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ एक गिलास पानी ताकि सब्जियाँ मेरी गल जाएँ। जैसे इसमें बॉईल आएगा मैं इसे कवर करके स्लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ रही हूँ कि आलू मटर सब अच्छी तरह से गल जाएं। अब चेक कर लेते हैं क्या पोजीशन है। मटर गल चुके हैं अच्छी तरह से, आलू भी बिल्कुल गल गए हैं। अब मैं इसे फ्राई कर रही हूँ एक दो मिनट। ये जो ये खड़ी खड़ी सब्जियां हैं ये आपस में थोड़ा थोड़ा सा मिक्स हो जाएं, टमाटर भी बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाएं। थोड़ा सा इसको मैं भून रही हूँ हल्के हाथों से। स्टेज पे नमक मिर्च टेस्ट कर लें। अब मैं इसमें शामिल कर रही हूँ दो से तीन टेबल स्पून लेमन जूस, थोड़ा चटपटा अच्छा टेस्ट लाने के लिए। थोड़ा सा और फ्राई कर लेते हैं। क्योंकि अभी बिल्कुल खुश्क हो गई है तो मैं इसमें शामिल कर रही हूँ क्वार्टर ग्लास पानी हल्की सी ग्रेवी के लिए। बस ये हमारी सब्ज़ी रेडी है। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई बात पूछनी हो तो आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं।